नमस्कार, मैं vikram singh. आज हम Class 11th में Chapter number 2 Atomic Structure यानी कि परमाणु संरचना में हम सबसे पहले देखे थे कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे बनाया जाए। ये वैसे फर्स्ट टॉपिक नहीं होता है, लेकिन आपको ये एक ताकत देती है Atomic Structure को समझने के लिए, जो आपको फर्स्ट लेक्चर में मिला था। अब आज मैं बताने वाला हूं कि जो वो फंडामेंटल पार्टिकल्स बोले थे, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की बात कर रहे थे, उनमें से इलेक्ट्रॉन की खोज हम आज देखने वाले हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज किस प्रकार हुई और कैसे ये सोच पाया गया कि भाई इलेक्ट्रॉन भी कोई चीज है या किसी भी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं, इसकी जानकारी कैसे हुई लोगों को, या उसमें किसी तरह का कोई चार्ज होता है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। और आप याद रखिएगा कि यहां पर आपको सबसे पहली बात दिखाने वाला हूं कि परमाणु की संरचना में हम लोग क्या स्पेशल पढ़ने वाले हैं। तो आज है, आज की क्लास में हम सबसे पहले देंगे क्रुक्स का प्रयोग। क्रुक्स एक वैज्ञानिक रहे हैं जिन्होंने एक ऐसा प्रयोग किया जो पूरी तरह से विज्ञान के रूप रंग को बदल दिया। यह पहला प्रयोग कितना मायने रखता है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इलेक्ट्रॉन की खोज इस क्रुक्स के प्रयोग से ही संभव हो पाया। आगे जाकर के जे जे थॉम्सन ने इसमें काफी स्टडी की है। फिर बातें आती है उसके बाद कि कैथोड किरणें, क्रुक्स ने जो किरण प्राप्त किया था उसे कैथोड किरण कहते हैं। कैथोड किरणों के जो गुणों का अध्ययन किया जे जे थॉम्सन ने, जिसके बेस पर इलेक्ट्रॉन की खोज हुई, इन्हीं के बारे में बातचीत करने वाले हैं हम आज। फिर बात होगी इलेक्ट्रॉन के आवेश एवं द्रव्यमान अनुपात का निर्धारण हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, ई बाई एम का निर्धारण करने वाले हैं। तो सबके सब सारे बच्चे आज जुड़ जाइए, अपने दोस्तों को शेयर करिए, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए और Class 11th के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, और आगे की क्लासेस के लिए भी काफी महत्वपूर्ण होगा। विज्ञान को अगर समझना है, अगर आज के ज्ञान के उस सागर को समझना है, आज की इस हवाई जहाज की उड़ान को अगर समझना है, तो हमें उसके बेसिक चीजों को समझना होगा। क्योंकि वैज्ञानिकों ने यह ध्यान रखा कि हम इलेक्ट्रॉन की खोज क्यों करेंगे भाई, हमें क्या मिलने वाला है, हम प्रोटॉन की खोज करके या परमाणु के बारे में बात करके हमें क्या मिलने वाला है। अगर हम यही सोच लेते तो शायद आज हम मोबाइल नहीं बना पाते, ये कैमरे नहीं बना पाते, ये जो कंप्यूटर है और जितनी भी चीजें हैं कुछ भी पॉसिबल नहीं हो पाती, ये लाइटें नहीं चल पाती। आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा सोच रहा है कि हम प्रकृति की उस बेसिक चीजों को समझें जिसके बेस पर हम इन बड़ी चीजों को रच सकते हैं। इंसान के शरीर में काम होने वाली घटनाओं को, इंसान के शरीर में होने वाली घटनाओं को कैसे ये पॉसिबल हो पाता है, किसी जीवों में कैसे पॉसिबल हो पाता है, वो मशीन की तरह कैसे चलते हैं, इन सारी चीजों को समझने के लिए हमने बेसिक चीजों को खोजा और वो बेसिक चीज है आपका वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। तो ये कैसे खोज हुआ है, कैसे ये पॉसिबल हो पाया है, इनके बारे में हम बातचीत करते हैं। चलिए, आगे की बात करें, हमने सबसे पहले आपको पढ़ाया था, इसके फर्स्ट लेक्चर जरूर देखिएगा, बहुत ही मायने रखता है कि परमाणु क्या होते हैं। अगर किसी पदार्थ को हम छोटे से छोटे टुकड़ों में तोड़ें तो वह सबसे छोटा कण परमाणु होते हैं, जो अविभाज्य कण होते हैं। इनके बारे में बात हो गई है। मूल, मूलभूत पार्टिकल के बारे में बात हो चुकी है कि प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, उसके चार्ज, उसके चार्ज क्या होते हैं, आवेश क्या हो, मतलब आवेश क्या होता है और उसके द्रव्यमान कितने होते हैं, ये भी बात हो चुका है। लेकिन अब चलते हैं हम लोग उसके आगे। आज हम बात करेंगे कुछ मूल कणों के बारे में बात करते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स के बारे में बात करते हैं, उसकी खोज किस प्रकार पॉसिबल हो पाई, लोगों का दिमाग कैसे काम किया, वैज्ञानिकों का दिमाग कैसे काम किया। कुछ क्लू था, कुछ प्रमाण था। जैसे कि स्कूल जाते हैं आप लोग बचपने में, तो आप क्या देखते हो उस टाइम? स्कूल की शुरुआत में आप जो देखते हो कि भाई स्कूल के टाइम पे छोटे-छोटे बच्चे जब खेलते रहते हैं या आप ही खेलते रहते हो, या छोटी बात है कि भाई हमने कभी कंघी किए और हमने ये देखा कि कहीं पर रख दिए तो उसके ऊपर कुछ चीजें चिपक जाती हैं। कंघी करने के बाद बाल के साथ ये प्लास्टिक की रगड़ होती है तो ये किसी चीज को आकर्षित करने लगता है। पेन हम रगड़ते हैं और उसके बाद हमने देखा है कि कागज, छोटे-छोटे कागज के टुकड़ों को आकर्षित कर लेती है, डस्ट को आकर्षित कर लेती है। ये कैसे पॉसिबल हो पाया? इन चीजों को हम यहां पर बातें करें। यही एक छोटी सी बात थी कि कांच और एबोनाइट या यूं कह सकते हैं प्लास्टिक और ये बाल की रगड़ से इसमें चार्ज उत्पन्न हो जाते हैं, आवेश उत्पन्न हो जाते हैं, विद्युत उत्पन्न हो जाते हैं। इसकी खोज उस टाइम हो चुकी थी, लोग जान चुके थे ऐसा हो रहा है, पर क्यों हो रहा है एक क्वेश्चन था, एक प्रश्न था। यानी पदार्थ में भी विद्युत होता है, हर पदार्थ में विद्युत होता है, ये कैसे पॉसिबल हो पाता है? ये खोज हो गया था, हो रहा था। फिर आगे की बात है, पदार्थ में विद्युतीय प्रकृति के कारण ऐसा होता है, एक बात नजर आई। फिर माइकल फैराडे ने एक प्रयोग किया था विद्युत अपघटन का। नमक का विलयन है या ऐसा पदार्थ जिसमें धन और ऋण दो आवेश हो सकते हैं, उसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया जा सकता है और उसमें रासायनिक क्रिया होती है। यानी किसी विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर अगर रासायनिक क्रिया हो रही है तो उस विलयन को विद्युत अपघट्य कहा गया और इसकी खोज इस समय हो चुकी थी। तो ये कहना बड़ा इस जग-, इस जगह पे ये कहना शुरू हो गया था कि कहीं ना कहीं पदार्थों में कोई चार्ज तो जरूर है, कोई आवेशित कण तो जरूर है। फिर बात हुई कि कम दाब पर गैसों में विद्युत धारा प्रवाहित होता है, यह भी सिद्ध करता था कि पदार्थ में कोई कण है। अभी सिर्फ क्वेश्चन मार्क लगे हुए हैं, शुरुआत हुई है अभी। ध्यान दीजिएगा बेटा, मैंने कहा अभी सिर्फ शुरुआत हुई है। अब आगे चलते हैं, यहां पर इलेक्ट्रॉन की खोज, कैथोड किरणों का अध्ययन आज करने वाले हैं। सारे बच्चे एक एक चीजों को नोट करिएगा, समझने की कोशिश करिएगा। आज प्रैक्टिस नहीं, आज ज्ञान की बातें हैं।
आज समझ की बातें हैं, सरल बातें हैं, और इन सरल बातों को हम समझते हुए आगे बढ़ते हैं। तो शुरुआत कर देते हैं आज की क्लास में आगे। देखिए, सबसे पहले शुरुआत कैसे हुई, एक छोटी सी बात समझ लें। एक कांच की लंबी पाइप है, इस तरह की कांच की एक लंबी पाइप है, आपको नजर आ रहा है? मैं ऐसे ही दिखा देता हूं, कांच की एक लंबी पाइप है, ऐसे समझ लो। इस पाइप को, इस पाइप के दोनों सिरों को ऐसे अगर बंद कर दिया गया और उसके अंदर पहले एक प्लेट लगा दी गई, धातु की प्लेट लगा दी गई, जैसे कि यहां पर आपको नजर आ रहा होगा धातु की प्लेट लगी हुई है और इस जगह से एक वायर निकला हुआ है। इस तरह से धातु की प्लेट लगा दी गई, ये धातु है, धातु मटेरियल है, और ये देखिएगा अंदर एक प्लेट लगी हुई धातु की, गोल डिस्क जैसी लगी हुई है, और अंदर से जो भी गै, एक गैस भर दिया गया और उस गैस को निकालने की कोशिश की गई कि भाई अंदर दाब कम हो जाए, तो इसके लिए एक व्यवस्था की गई भी एक साइड ट्यूब भी लगा दिया गया और उसमें एक स्टॉपर लगा दिया, बंद चालू कर सकते हैं, खोल सकते हैं, और इधर निर्वात पंप, यानी ऐसा पंप जो अंदर से गैस को अपनी तरफ खींचे ताकि दाब अंदर कम हो जाए, यह कोशिश किया गया। अब समझोगे यहां पर क्या हो रहा है। ये ट्यूब है और इस ट्यूब को समझ लो, बस ऐसा एक प्रयोग उन्होंने शुरुआती तौर पे किया। किसने? विलियम क्रुक्स ने 1879 में, 1879 में इन्होंने एक क्या किया, प्रयोग किया विलियम क्रुक्स ने। अपने प्रयोगों में क्या देखा उसके बारे में बताता हूं मैं आपको। सिर्फ सबसे पहली बात यह था कि एक कांच की ट्यूब थी, उसमें दो प्लेट लगाए और उसमें एक व्यवस्था रखा कि अंदर के और अंदर दाब कम करने के लिए उन्होंने अंदर की हवा को निकालने की कोशिश किया। सबसे पहले क्या किया इसने, उस ट्यूब में क्या भर दिया, कोई गैस भर दिया, कोई भी एक गैस भर दिया। गैस भरने के बाद अंदर से उन्होंने दाब, सामान्य दाब रखा, फिर देखा क्या इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है, और विद्युत धारा हमने हाई वोल्टेज विद्युत धारा प्रवाहित किया, दोनों प्लेट के बीच में हाई वोल्टेज विद्युत धारा प्रवाहित किया, कितना, लगभग दस हजार वोल्ट विद्युत धारा प्रवाहित किया बेटा हमने। विलियम क्रुक्स ने यह काम किया कि दस हजार वोल्ट विद्युत धारा प्रवाहित किया। अब हमारे सोच में अलग बात हो जाती, इतनी बड़ी बिजली कहां से मिल गई उसको, उन्होंने अपनी व्यवस्था किया इस, इतनी बड़ी वोल्टेज लेने के लिए, ठीक है, तो इतनी विद्युत धारा प्रवाहित की गई। सो इसमें उन्होंने क्या देखा ये देखिएगा, ये प्रयोग था उनका। अब इस प्रयोग में देखिए उन्होंने क्या देखा, तीन बातों पे आप अपने दिमाग को रखिए सेट, तीन बातें अपने दिमाग में डालिएगा। पहली बात, जो सामान्य दाब होता है यानी कि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, यानी गैस है, दो प्लेट लगे हुए हैं, हमने उच्च विद्युत धारा भी प्रवाहित कर रहे हैं, पर, पर फिर भी ना उसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, ना उसमें किसी प्रकार का कोई प्रभाव उत्पन्न हो रहा है, यानी उच्च विद्युत धारा पर भी उस ये दो इलेक्ट्रोड है, विद्युत है, और इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया गया है, हाई वोल्टेज प्रवाहित किया गया है, ठीक है, हाई वोल्टेज प्रवाहित किया गया है, माइनस और प्लस, और इनके बीच में गैस भरा गया है, लेकिन किसी तरह का कोई प्रभाव नजर नहीं आ रही है, ना विद्युत बह रहा है। अगर हम इसमें वोल्टामीटर लगा दें बीच में तो हम देखेंगे किसी तरह का कोई करंट प्रवाहित नहीं हो रही है। तो उन्होंने देखा कि सामान्य दाब पर किसी भी गैस में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, यानी कि गैस जो होता है सामान्य दाब पर, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर वह विद्युत का कुचालक होता है। एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर विद्युत का वह कुचालक होता है। ये तो क्लियर हो गया। दूसरी बात है कि जब उसमें से गैस निकाला गया, दाब को बहुत कम कर दिया गया, कितना कर दिया गया? Ten to the power minus two, यानी कि एक बटा दस की घात दो, यानी कि एक बटा सौ एटीएम कर दिया गया, यानी कि जितना दाब हमारे सामान्य दाब होते हैं उसके सौ गुना कम कर दिया गया, उसका सौ भाग कर दिया गया, दाब को इतना कम कर दिया गया। तो फिर एक घटना नजर आई कि इसमें से ये गैस जो है विद्युत का चालक बन जाता है और उसमें से रंगीन प्रकाश उत्पन्न होने लगता है। आपने क्या देखा? Ten to the power minus four atmospheric pressure कर दिया गया, यानी कि दाब को बहुत कम कर दिया गया, तो गैस विद्युत का चालक बन जाता है और वह उसमें से कुछ रंगीन प्रकाश उत्पन्न होने लगती है। यह दूसरी बात हुई। विलियम क्रुक्स ने जबरदस्त एक काम और किया, वो था जब और दाब को कम कर दिया गया ten to the power minus four, मतलब कितना हुआ बेटा जी? एक बटा ये कितना, यहां पर चार, इतना कम कर दिया गया, तब कितना हुआ? बहुत ज्यादा कम कर दिया दाब, बिल्कुल ये समझो कि एकदम खाली सा हो गया, लेकिन थोड़ी सी गैस तो है ही उसमें। तब वहां पर जब दाब बहुत कम कर दिया गया तो वहां से क्या हुआ, जो प्रकाश उत्सर्जित हो रही थी, जो प्रकाश निकल रहा था वो बंद हो गया। ठीक है बेटा, ये तब जो लाइट निकल रहा था वो बंद हो गया। और एक चीज नजर आई कि एनोड के साइड में, एनोड के साइड में उसके दीवार पर हरे रंग की थोड़ी सी चमक उत्पन्न हुई, हल्की सी लहर सी चमक उत्पन्न हुई। कब? जब उसमें कितना दाब, कितना कर दिया गया दाब, दस की घात ऋण चार। यानी कि आप तीन बातों को याद रखेंगे, सामान्य दाब दस की घात ऋण दो एटमॉस्फेरिक और दस की घात ऋण चार एटमॉस्फेरिक। जब दाब रखा गया तो अलग-अलग प्रभाव नजर आया।
यहां पर एक बात बताना चाहूंगा कि किसको एनोड कहे, किसको कैथोड कहे। ये जो धातु का प्लेट है जिधर नेगेटिव चार्ज है उसको कहा गया कैथोड कहा गया, और जिधर ये प्लस चार्ज है, जिधर विद्युत धारा प्लस प्रवाहित किया जा रहा है, उसको कहा गया एनोड। तो एनोड कौन सा है, कैथोड कौन सा है? तो मैंने क्या कहा, जब दाब कितना रख दिया गया, 10 की घात ऋण चार एटमॉस्फेरिक रख दिया गया, तो इसके बीच जो लाइट दिखाई दे रहा था वो लाइट गायब हो गया, लेकिन इस जगह पर, इस जगह पर कुछ प्रका-, प्रदीप्त उत्पन्न हो गया, यानी कि थोड़ी सी ये जो, ये जो क्या है, कांच है, वो थोड़ी चमकने लगी, कांच चमकने लगी, ना कि प्रकाश निकलते हुए नजर आई, कांच चमकने लगी, प्रकाश नजर नहीं आई। तो इसका मतलब होता है कि इधर से कोई किरण निकल रही है जो दिखाई नहीं दे रही है हमें, यानी हमारे आंखों से वो किरण दिखाई नहीं देती है, जो कांच पर टकराती है तो वो कांच से टकरा करके कुछ प्रकाश उत्पन्न करती है, कुछ आभा उत्पन्न करती है। यहां पर यह बात सिद्ध होता है। तो कांच से टकराने पर वो क्या उत्पन्न करता है, एक आभा उत्पन्न करती है, ये दिखाई देता है। वही लिखा हुआ है, ये आभा हरे रंग की थी। इतना प्रयोग था क्रुक्स का। क्या यह प्रयोग इतना वैज्ञानिकों को हिला सकता था, वैज्ञानिकों के दिमाग को चकाचौंध कर सकता था? क्या यह प्रयोग हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण था? आप जानते हो एक प्रयोग के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, एक लाइन लगती है और काफी एक्सपर्ट, काफी लोग इस पे काम करते हैं, जिसमें अगला काम करने वाले वैज्ञानिक रहे हैं जे जे थॉम्सन। जे जे थॉम्सन ने एक इस प्रयोग को आगे बढ़ाया और देखा कि इसमें कौन-कौन से गुण होता है भाई। जे जे थॉम्सन ने इस प्रयोग को आगे बढ़ाया, यानी कि कैथोड किरणों की खोज। अब बात करता हूं मैं इसको कैथोड किरणें क्यों कहा गया, इन किरणों को कैथोड किरण कहा गया। अब क्यों कहा गया, और सारे बच्चों को क्लियर हो गया, चूंकि ये किरण जो है इस जगह पर, इस जगह पर प्रकाश उत्पन्न कर रही है एनोड से, और मैंने कहा इस तरफ से निकल रही होगी, क्योंकि अगर इधर से निकलती, किधर से निकलती, इस तरफ अगर कोई प्रतिदीप्ति नजर आता तो वो किरण इधर से निकल करके इस पर टकराने की वजह से होती, लेकिन ये चूंकि यहां पर प्रतिदीप्ति नजर आ रही है, चूंकि यहां पर कांच जो है, कांच पर वो किरण जो अदृश्य किरण है टकराने के बाद चमक पैदा कर रही है, तो इसका मतलब है ये किरण जो है इस ऋण वाले प्लेट से निकल करके इस पर जा रही है, क्योंकि यहां से निकल रही है, किससे निकल रही है, ऋण प्लेट की तरफ निकल रही है, तो ये किरण जो है उस किरण को कहा गया कैथोड किरण, कैथोड रेज कहा गया।
क्या कहा गया? कैथोड किरणें कही गई इसको, कैथोड रेज कहा गया। तो इस तरह से कैथोड किरणों की खोज हुई है। और अब आगे चलते हैं। इन कैथोड किरणों के गुणों का अध्ययन किया था जे जे थॉम्सन ने। उन्होंने पता लगाया कि ये कैथोड किरण है क्या भाई, उसके कौन-कौन से गुण होते हैं इस कैथोड किरणों के, इनके बारे में पता लगाया। मुझे लगता है काफी बच्चों को पता होगा कि ये कैथोड किरण के बारे में काफी पढ़े होंगे, काफी बच्चों ने पढ़ा है, छोटे क्लासेस में भी पढ़ा है। अब उन बातों को मैं एक लाइन में बताता हूं कि कैथोड किरणों के कौन-कौन से गुण होते हैं। आपको यहां पर सारी चीजें नजर आ रही होंगी कि कौन-कौन से गुण होते हैं, लेकिन ये गुण है, इसको भी सिद्ध करने के लिए जे जे थॉम्सन ने प्रयोग किए। उन प्रयोग के आधार पे उन्होंने पता लगाया कि कैथोड किरणों के क्या-क्या गुण हैं। तो चलिए देखते हैं। अब, अब बताएंगे आप लोग। चलिए साहब, अब देखो कैथोड किरणें सरल रेखा में गमन करती हैं। पहली लाइन कहा गया, देखो कौन कौन से गुण हैं, फटाफट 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 निकालता हूं, फिर एक बार दोबारा दिखाऊंगा, फिर दोबारा दिखाऊंगा, दिमाग में एकदम बैठ जाएगा। कैथोड किरणें क्या होती हैं? सरल रेखा में गमन करती हैं, सीधी रेखा में चलती हैं, जैसे हमारे लेजर लाइट चलती हैं, जैसे हमारी प्रकाश जो होती है, आम, आम लाइट जो है सूर्य से आने वाली रोशनी होती है, सीधी रेखा में चलती हैं। बिल्कुल ये भी सीधी रेखा में चलती हैं। ये कैसे पता चलेगा? इसका प्रयोग बताऊंगा ना अभी थोड़ी देर में, अभी तो सिर्फ याद करना है आपको। दूसरा है, ये गैसें, ये जो किरणें हैं ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं, ऋण आवेशित होती हैं। ये किरणें कैसी होती हैं? ऋण आवेशित होती हैं। फिर बात करेंगे कैथोड किरणें चुंबकीय क्षेत्र से भी प्रभावित होती हैं, ये विद्युतीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं, ऋण आवेशित प्रकृति का पता चला। ये चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं, ऋण आवेशित है, पता चलेगा। फिर बोले ये कण छोटे छो-, ये किरणें जो होते हैं छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है, ये कैसे पता चला ये भी बताऊंगा। तो पहली बात हो गई, तीन चार बातें, सरल रेखा में गति करती हैं, विद्युतीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं, चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं, छोटे छोटे कणों से बना होता है। फिर बातें होती है इसमें उष्मीय प्रभाव होता है। उष्मीय प्रभाव मतलब जब ये किसी से टकराती हैं तो वहां पर गर्मी पैदा करता है, इसके बारे में भी बात करेंगे। और ये एक्सरे उत्पन्न करती है, एक्स किरणें जिसको बोलते हैं, एक्सरे बोलते हो, जिसका, जिसका उपयोग किया जाता है शरीर के अंदर झांकने में, आप समझ सकते हो, वो एक्सरे यही कैथोड किरणों के खोज के बाद ही पॉसिबल हो पाया। तो एक्सरे उत्पन्न करती हैं। इस चीज को रोंजन ने पता लगाया था, इसने नहीं पता लगाया था, जे जे थॉम्सन ने। ये बात आपको बता दूं। तो कैथोड किरणों के गुण में एक गुण पता चला जिसको जे जे थॉम्सन ने, जे जे थॉम्सन ने पता लगाया, सॉरी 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 रोंजन ने पता लगाया था, जिसको रोटजन भी पढ़ते हैं कई लोग, रोंजन ने पता लगाया था, एक्सरे की खोज उसने किया था, जे जे थॉम्सन ने नहीं किया था, याद रखिएगा इस बात में। बाकी चीजों में इनका योगदान जरूर है जे जे थॉम्सन का।
फिर कैथोड किरणें विसर्ग नली के बाहर कांच पर या कुछ अन्य पदार्थों पर, यानी कि जैसे जिंक सल्फाइड पर टकराती हैं, कांच पर टकराती हैं, या जिंक सल्फाइड पर चल टकराती हैं, या कैडमियम सल्फाइड पर टकराती हैं, तो प्रतिदीप्त उत्पन्न करती हैं। कैथोड किरणों का यह भी गुण पता लगाया गया कि जब वो जिंक सल्फाइड पर टकराती हैं या कैडमियम सल्फाइड पर टकराती हैं या कांच पर टकराती हैं तो वो प्रतिदीप्ति या चमक उत्पन्न होती है। फिर बात होता है कैथोड किरणें फोटोग्राफिक प्लेट को भी प्रभावित करती हैं और इसमें भेदन क्षमता पाई जाती है। तो हमने एक रूप से ऊपरी तौर पे अगर किसी ने पूछा कैथोड किरणों के कौन-कौन से गुण होते हैं, तब आप ये सारे गुणों को आप लिख सकते हैं। बेटा देखो मैंने क्या कहा, अगर कैथोड किरणों के कौन-कौन से गुण होते हैं तो आप क्या लिखोगे? सीधी रेखा में गमन करती हैं, विद्युतीय क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं, ये ऋणावेशित होती हैं। इस, ये जब धातु के प्लेट पर टकराता है तो वो गर्मी उत्पन्न करती हैं, उष्मीय प्रभाव होता है। ये छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है, ये एक्सरे पैदा करती है, ये जिंक सल्फाइड कैडमियम सल्फाइड पर टकराती हैं या फिर कांच पर टकराती हैं तो प्रतिदीप्त उत्पन्न करता है। इन चीजों को आप आराम से याद रख सकते हैं। मुझे लगता है काफी बच्चों को याद हो गया होगा। और आज के क्लास में मुझे दिख रहे हैं आ, मुरारी यादव, आ, विशाल, अमृता, भूमिका, सुक्ति। चलिए साहब आगे देखते हैं। संध्या, नुपुर, आदित्य, ठीक है, आकृति, भूमिका, ओके। चलिए ये लोग आज की क्लास में आए हुए हैं और सारे बच्चे बस रेगुलर रहिएगा बेटा। चैप्टर नंबर थ्री की पार्ट है ये, sorry chapter number two class twelve, chapter number two atomic structure, chapter one पढ़ा दिया मैं पूरा, चैप्टर नंबर टू को बड़ी अच्छे से आप पढ़ते हुए आगे बढ़ते जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है, आसान है, सरल है और ये क्लास नाइन्थ और टेंथ में भी है, ये आप जानते होंगे। चलो अब हम एक एक बातों को समझते जाते हैं। सरल रेखा में गमन करती हैं, कैसे पता चलेगा? एक एक प्रयोगों को करते चलते हैं। सबसे पहला प्रयोग कि कैथोड किरणें सरल रेखा में गमन करती हैं, कैसे पता चलेगा? अगर कैथोड किरणों के पथ पर, उसके रास्ते पर कोई ठोस वस्तु रख दिया जाए, क्या बोला मैंने, कहां पर कैथोड किरण के मार्ग में अगर कोई वस्तु रख दिया जाए तो उसके पीछे छाया बन जाती है। इसको एक छोटा सा चित्र बना के मैं आपको समझाता हूं। यहां पर यह चित्र बना हुआ है, देखें ये एनोड, एनोड है, ये कैथोड है, दोनों के बीच में किरणें हैं। यहां पर क्या रख दिया गया, एक क्रॉस रख दिया गया, मान लेते हैं ये क्रॉस रख दिया गया, तो ये इस जगह पर एक छाया पैदा करेगा। इसका बढ़िया सा चित्र बनाता हूं, इस चित्र को बिल्कुल मत बनाइएगा, किसी पुस्तक में छपा हुआ था कहीं पे तो मैंने आपके सामने डाल दिया। अब ये चित्र को कुछ ऐसे बनाएंगे तो आप बहुत बेहतर तरह समझा पाएंगे। देखिए साहब, ये चित्र ये मैंने बनाया, ये है कैथोड ट्यूब। कैथोड किरणें जिस ट्यूब से उत्पन्न होती हैं उस ट्यूब को कैथोड ट्यूब कहा जाता है। तो ये कैथोड ट्यूब बनाया मैंने।
यहां पर मैंने कैथोड लगाया। कैथोड मतलब समझते हो ना, ऋणात्मक प्लेट, ये ऋणात्मक प्लेट है, ये लीजिए ऋणात्मक प्लेट। और यहां पर मैंने लगाया एक प्लेट जिसमें एक छोटा सा होल कर दिया और ये डिस्क जैसा है और ये है प्लस, यानी यहां पर ऋण विद्युत धारा प्रवाहित किया, यहां पर धन, और दोनों के बीच में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है और इसके बीच में किरण है। तो चूंकि ये होल है तो इस होल से होकर के ये किरणें जो है इस होल से होकर के गुजर जाती हैं आगे, इस तरह से किरणें आगे गुजर जाती हैं, होल से गुजर जाती हैं। अब मैंने क्या किया, इस जगह पर एक ठोस वस्तु रख दिया, चलो मैंने क्रॉस रख दिया। उस टाइम पे उन्होंने क्या रखा था, जे जे थॉम्सन ने क्रॉस रख दिया था। क्रॉस जानते हो ना, वो क्या बोलते चर्च वाला, ठीक है, इस तरह से क्रॉस रख दिया, छोटा सा लॉकेट जैसा था उसको रख दिया। फिर उन्होंने देखा कि इस जगह पर जो लाइट बन रही है, प्रतिदीप्ति पैदा हो रही है, वो उस जगह पर लाइट नहीं आ रहा है, किसका, कैथोड रेज का, और यहां पर भी वो क्रॉस नजर आ रही है। क्रॉस क्यों नजर आया, क्रॉस का प्रतिबिंब क्यों नजर आया, ये छाया क्यों नजर आया? ये छाया नजर आया क्योंकि जब छाया तभी नजर आ सकता है जब किरणें सीधी रेखा में चल रही हैं। अगर वो ऐसे से मुड़ के जा रही हैं तो छाया को छुपा देगा। तो समझ में आई बातें? यहां पर एक प्रयोग हुआ कि कैथोड किरण के मार्ग में यदि क्या रख दिया उसने, कोई ठोस वस्तु रख दिया गया, तो उसके पीछे छाया बनती है। आप चलते रहते हो, सूर्य की रोशनी पड़ती है, पीछे आपको छाया बनती है। यह सिद्ध करता है कि वो सूर्य की जो किरणें होती हैं वो सीधी रेखा में गमन करती हैं। मुझे लगता है कि सारे बच्चों के बात क्लियर हो गया जी। हाँ जी, आगे सब लोग ध्यान रखते जाइए और याद रखते जाइए, ज्यादा टाइपिंग मत करिए, ज्यादा चैटिंग मत करिए, बस याद रखो कि इन चीजों को समझते जाओ। और फिर जब मैं बोलूंगा कुछ पूछना है तो पूछेंगे। मैं लास्ट में आपको क्विज भी करूंगा, कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा इससे रिलेटेड, आप बस ध्यान रखते जाइएगा मेरे साथ। फिर अगली बातें हैं कैथोड किरणों के गुण। इसमें है कैथोड किरणें ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं। कैसे सिद्ध करोगे कि कैथोड किरणें ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं? इसको सिद्ध करने के लिए आप एक काम करोगे, यहां पर, यहां पर ये कैथोड है, यहां से किरण निकलती है, इस तरफ हमने लिखा एनोड, ये एनोड है, एनोड है क्योंकि हमने इसमें धन प्लेट लगाया है। अब इसके बीच में कैथोड किरणें जा रही हैं, उनके बीचों बीच हमने दो प्लेट लगा दिया, दो धातु की प्लेट लगा दिया और उसमें विद्युत धारा प्रवाहित किया हमने। क्या हुआ बेटा, आप देख रहे हो कि जो कैथोड किरणें आगे की ओर बढ़ रही हैं, उस जगह पर एक ऊपर और नीचे हमने दो प्लेट लगा दी, एक प्लस और एक माइनस। ये किरणें सीधे ना जाकर के जैसे विद्युत धारा प्रवाहित करते हो ये किरणें इस तरफ मुड़ जाती हैं। ये यहां पर देखो मुड़ती हुई नजर आ रही हैं। जब ये किरणें इधर से मुड़ रही हैं, इसका क्या मतलब होता है कि विद्युतीय क्षेत्र में वो धन प्लेट की ओर गति कर रही हैं। आपको पता है दो विपरीत आवेश एक दूसरे को आकर्षित करता है।
दो विपरीत चार्ज जो है एक दूसरे को आकर्षित करता है। मतलब ये इस किरण में ऋण आवेश होगा, इसलिए ये धन की तरफ आकर्षित हुई, धन प्लेट की तरफ आकर्षित हुई, ऋण की तरफ आकर्षित नहीं हुई। इससे यह सिद्ध होता है कि ये किरण पर ऋण आवेश है, ऋणात्मक है, ये ऋणात्मक है, इसलिए ये धन प्लेट की ओर आकर्षित हो गया। तो यहां पर ये बातें हुई कि ये ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं। यह कैसे सिद्ध हुआ कि विद्युतीय क्षेत्र से यह किरण जब गुजरती हैं तो धन प्लेट की ओर आकर्षित हो जाती है। यह प्रूफ करता है कि यह किरण पर ऋण आवेश है, ऋण चार्ज है। आपको समझ में आ गया होगा ये बातें जो मैंने आपको, आपको भी बताया। अब आगे चलते हैं, हम पढ़ रहे हैं कैथोड किरणों के गुण। अब तीसरे गुण के तरफ चलते हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र में प्रवाह प्रभावित होती हैं। चुंबकीय क्षेत्र में ये फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियमानुसार, अब ये दाएं हाथ का नियम कैसा है आपको ये बता दूं, यहां पे ध्यान दीजिएगा। ये, ये, ये देखो, ऐसे करो हाथ, आप ऐसे करिए, जल्दी से करिए, करिए सभी बच्चे ऐसे करिए, चैटिंग मत करिए, वो मोबाइल कोई काम नहीं आएगा बेटा, इतना ऐसे करोगे तो। आप सिर्फ ऐसे करिए बस, जैसे मैंने किया है, देखो देखो मैंने कैसे किया, ऐसे, ओके, ऐसे कर लो आप, ऐसे, समझ में आ रहा है, ऐसे मैंने किया, ऐसे करो। तो ये जो उंगली है, ये जो उंगली है करंट है, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है मान लीजिए एक तार में। इस सब चीज को समझोगे, इधर से एक क्या निकल रही है, एक कैथोड किरणें निकल रही है इस दिशा में, समझो कैथोड किरणें इस दिशा में निकल रही है, समझ रहे हो। और चुंबकीय क्षेत्र इधर से इधर जा रही है, मतलब यहां पर एन है और इस जगह पर एस ध्रुव है, एन ध्रुव एस ध्रुव। हेलो मेरी बात समझो, किरणें इधर से निकल रही हैं, इधर एन है, इधर एस है, इधर एस है, इधर एन है। या ऐसे कर दो तो देखो, अगर ऐसे कर, चल ऐसे रहने दो फिलहाल, तो इसे समझ में आएगा। ये सामने उंगली के सामने तरफ एन है, एन मतलब नॉर्थ पोल है और इस साइड है साउथ पोल। तो इसका मतलब क्या हुआ, सॉरी ये नॉर्थ पोल बेटा, इधर से नॉर्थ, नॉर्थ से साउथ की ओर जाता है ना, नॉर्थ से साउथ की ओर, नॉर्थ है और इधर से साउथ की ओर जा रही है। तो चलिए ये हो गया किरणें, ये है चुंबकीय क्षेत्र, नॉर्थ टू साउथ, नॉर्थ उत्तर द, उत्तर और ये दक्षिण, ऐसे जा रही है कौन चुंबकीय क्षेत्र, इधर से आ रही किरणें। तो ये किरणें जो है जब इधर से आएंगी, चुंबकीय क्षेत्र से गुजरेंगी, तो वो किरणें जो है इधर सीधे ही नहीं जाएगा, वो किरणें जो है थोड़ा सा ऊपर की तरफ ऐसे मुड़ने लग जाएगा। अब आप ये बात समझ में नहीं है तो थोड़ा सा इस वीडियो को यहीं पे थोड़ा दो बार से तीन बार ऐसे रिवाइज करके करके देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा वो चीजें। हाँ, आपको बोलूंगा कि ये सारी क्लास आप यूट्यूब के साथ साथ Doubtnut में भी देख रहे हैं। बस याद रखिए, Doubtnut App इंस्टॉल कर लीजिए, वहां पर आपको बहुत सारे आपके एजुकेशन से रिलेटेड सपोर्ट मिलने वाला है। और इस चैनल के बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि अब ये चैनल आपको कोई विज्ञापन नहीं देती, जिससे आपकी पढ़ाई में किसी तरह का कोई बाधा नहीं आती है। फिलहाल आगे चलते हैं। यहां पर देखिए, कि ये वाली बात है कि जब चुंबकीय क्षेत्र से गुजरता है तो ये प्रभावित होती है, मतलब चुंबकीय क्षेत्र से गुजरेगी तो ये किरण किसी दिशा में मुड़ जाएगा। अगर ये किरण इस दिशा से आ रहा हो और यहां पर चलिए ये एन है और ये एस है, तो ये समझ लो ये किरण जो है इधर ऊपर या नीचे की ओर झुक जाएगी। समझ में आ गया बातें? हाँ, ये नॉर्थ टू साउथ की ओर, ये है चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित होती हैं। अब मैं बात कर रहा हूं कैथोड किरणें छोटे-छोटे द्रव्य किरणों से, कणों से मिलकर बना होता है। अब इसको कैसे सिद्ध कर डाला कि भाई ये किरण जो है कोई ऊर्जा नहीं है, ये कणों से बना हुआ है, ये कैथोड किरण कण है, पार्टिकल्स है, छोटे छोटे सूक्ष्म कण हैं जो हमारी आंखों से नहीं दिखाई देता, माइक्रोस्कोप से भी नहीं दिखाई देता, इतना छोटा कण है। ये आवाज कम कर। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, समझ में आई बातें? ये किरणें जो है छोटे छोटे सूक्ष्म कणों से बना होता है, ठीक है। अब ये कैसे पता चलेगा ऐसा हो रहा है? तो इसके लिए उन्होंने एक प्रयोग किए कि कैथोड किरणें देखिए, ये है कैथोड और ये है एनोड, तो उनके बीच में उन्होंने क्या किया, एक पैडल रख दिया गया। ये है, ये दूरी हो गई, यहां पर एक पैडल, एक पंखा रख दिया इसने, इस तरह का पंखा रख दिया। पंखा देख रहे हो आप, ये पंखा है। कैथोड किरणें जब इधर से गुजरेंगी, यहां पर तो बंद है, इधर भी बंद है, और ये यहां पर लगा हुआ है, पैडल लगा हुआ है, पंखा लगा हुआ है। जब ये किरणें जाती तो इधर से टकराते हुए आगे बढ़ती हैं, तो क्या होगा, ये पंखा जो है, ये पैडल जो है, ऐसे घूमने लग जाएंगे। पंखा हवा चलता है तो वो घूमने लगती है, हवा के चलने से घूमने लगती है। कैसे भाई? क्योंकि हवा द्रव्य है, पदार्थ है। जब पदार्थ टकराती हैं तो एक तरह से ताकत पैदा करती है, फोर्स पैदा करता है, बल पैदा करता है। उस फोर्स की वजह से वो पंखा घूमने लगता है। बात वही हो रहा है यहां पे। मतलब यह है जैसे वायु छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना होता है, इसी प्रकार से यह भी पदार्थ जो है छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है। पैडल का घुमाना इस बात को सिद्ध करता है। फिर बातें करेंगे कैथोड किरणों के गुण। कैथोड किरणों के गुण में पांचवा गुण मैं आपको बता दूं, उष्मीय प्रभाव। कैथोड किरण को बहुत पतली धातु प्लेट के ऊपर जब उसमें प्रवाहित किया गया, प्रवाहित मतलब उसमें भेजा गया, उसमें गिराया गया, तो एक जबरदस्त सी बात हुई कि धातु जो है गर्म हुआ और इतनी गर्म हो गया कि लाल हो गया, यानी इतनी हीटिंग पैदा हो गई। सिद्ध करता है कि जब ये किरण किसी से टकराती हैं तो उष्मीय प्रभाव उत्पन्न करता है, उष्मा पैदा करता है। बात समझ में आ गया होगा बेटा। तो ये सारी चीजों को याद रखते जाइएगा। चलिए आगे चलते हैं। सारी चीजें लिखा हुआ है, इन सारी चीजों को प्राप्त करने के लिए आप Doubtnut के ऐप में जाकर के इस पीपीटी को प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ से आप इसको पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए साहब आगे, कैथोड किरणों के गुण। कैथोड किरणों के अगला गुण है कि ये एक्सरे उत्पन्न करती है। मैं सिंपल सी वे में बताता हूँ आपको। अगर एक लाइट है, एक बल्ब है, उसमें फिलामेंट है, फिलामेंट में करंट पैदा किया, डाला गया तो क्या हुआ, जलने लगी, ये जलने लगती है। इस पर यदि कैथोड किरणें डाली जाए, हेलो, क्या डाला जाए, कैथोड किरण, कैथोड रेज डाला जाए, कैथोड रेज डाला जाए तो यहाँ से एक प्रकार की विकिरण पैदा होती, जो विद्युत चुंबकीय किरणें हैं, जो प्रकाश होता है ना, विद्युत चुंबकीय किरणें, उसी प्रकार से विद्युत चुंबकीय किरणें निकलती है। जिस जिस किरण के बारे में कोई जानकारी नहीं था तो उस समय इसको एक्सरे कहा गया। इसकी विशेषता होती है कि इसमें काफी एनर्जी होता है, हमारे मसल्स को भी पार करके निकल जाती हैं, लेकिन हड्डी को क्रॉस पार नहीं कर सकता इस बेस पर। और दूसरी बात है, एक्सरे में फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करने का भी गुण है और हमारे शरीर को पार करने का भी गुण है। सो इसका उपयोग हुआ कि कहीं पर हड्डियाँ टूट गई या क्रैक हो गई तो उसका पता लगाने के लिए इनका उपयोग किया गया और आज के डेट में बहुत जगहों पर एक्सरे का उपयोग किया जाता है, आपको ये बात पता होगा। चलिए साहब आगे बात करते हैं। अगला है सातवां, गैसों का आयनीकरण। बेटा एक बात बताना चाहूँगा, आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि अगर कोई गैस भरा हो किसी ट्यूब में और उसमें हमने दो प्लेट लगा दिए हैं और इसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो रही कि नहीं, अगर हम चेक करेंगे, यहाँ पर वोल्टामीटर लगा देते हैं और यहाँ पर काफी करंट पैदा करते हैं, ठीक है, तो आप ये देखते हो कि इसमें को, किसी प्रकार का कोई हलचल नहीं होता है वोल्टामीटर में, यानी या गैल्वेनोमीटर लगा दिए हो तो इस जगह पे किसी प्रकार का कोई हलचल नहीं होता, मतलब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। लेकिन इस गैस में अगर मैं कैथोड किरण प्रवाहित करूँ, कैथोड रेज प्रवाहित करूँगा तो क्या होगा, इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होने लग जाएगा। हेलो, गैस में सामान्य दाब पर गैस पर किसी प्रकार की विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, लेकिन जब मैंने उसमें कैथोड किरण प्रवाहित किया तो सामान्य दाब पर भी गैस में से विद्युत धारा प्रवाहित हुई। अरे ऐसा क्या हो गया भाई? ऐसा यहाँ पर हो गया कि जो गैस की अणुएँ थी इसमें किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं था, गैस के अणु पर कोई भी चार्ज नहीं था, लेकिन जैसे ही कैथोड किरणें प्रवाहित की गई, और आप जानते हो कैथोड इसमें क्या होता है, माइनस चार्ज होता है कैथोड में, तो ये गैस की अणुएँ जो होती है वो गैस की अणुएँ जो है, जो चार्जहीन था, अब वो माइनस वाला हो गया, निगेटिव हो गया। और जब निगेटिव हुआ तो क्या हुआ, ये प्लेट निगेटिव, ये प्लेट पॉजिटिव, तो ये जो कण है निगेटिव कण है वो इस तरफ गति करने लगी, मतलब अब विद्युत धारा प्रवाहित होने लगा। यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसको रिपल्शन किया गया, इसको आकर्षित किया, विद्युत धारा प्रवाहित होने लगा। ये जबरदस्त सी बात है कि ये गैस को क्या कर दिया, निगेटिव बना दिया, गैस को क्या कर दिया गया, आयनीकृत कर दिया उसमें। यही चीज होता है गैस का आयनीकरण।
हाँ जी, मनी यादव कह रहे कि बात करो, बात ही कर रहे हैं, बोलते हैं उसको बात करना कहते हैं। और बोलो अच्छा जी, हाँ जी, इसी को कहते हैं जी, ओके जी, ओके जी, हाँ जी, आपने भी हाँ जी कह दिया। तो पढ़ाई करने वाले बच्चे आए कि बस हाँ जी ना जी बात करो जी, वो आए हैं भाई। नेहा, हाँ जी नेहा, किसी के चक्कर में मत पड़ना बेटा, ये बहुत खराब लड़के हैं। और अर्श, ठीक है, पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ाई में ध्यान दो, ठीक है बेटा। ये एग्जाम में जब आएगा प्रूफ करो कि कैथोड किरणें गैसों को आयनित करती, क्या कर लोगे? ये प्रूफ करो कि गैसों को आयनित करने का गुण होता है। कैसे प्रयोग बताओगे आप? ऐसे बताओगे जैसे मैंने बताया। थोड़ा पीछे होके देख लेना, अब तो यहाँ पे नहीं, अब आगे चलते हैं थोड़ा सा, फिर आगे क्वेश्चन पूछने वाला हूँ बेटा, उस पर ध्यान दीजिएगा। ये तीन गुणों के बारे में फटाफट जानकारी दे रहा हूँ। कैथोड किरणें कांच पर जब टकराती हैं या दूसरे पदार्थ है जैसे जिंक सल्फाइड या कैडमियम सल्फाइड पर टकराती हैं तो प्रतिदीप्त उत्पन्न होता है। जो सीएफएल है, जो ट्यूब लाइट है, जो पहले आती थी, अब तो भैया सब एलईडी हो गया। एलईडी का विकास भी इसी इलेक्ट्रॉन की खोज से संभव हो पाया। एनोड कैथोड सारी चीजें यार, बहुत सारी चीजें भाई, ये एकदम बेसिक बात है विज्ञान का, Physics का जो मूल आधार है, जो आधुनिक Physics है, इन्हीं से स्टार्ट होता है। और Chemistry का ये एक महत्वपूर्ण पार्ट है, एकदम शुरुआत, यानी कि Chemistry कहें या आप Physics कहें, चाहे मैं, मैं तो इसको Physics से ही पार्ट मानता हूँ क्योंकि फिजिकल Chemistry का पार्ट Physics ही होता है। तो ये जो है ये आपके लाइफ चेंज करने वाला पार्ट है। इन छोटी-छोटी चीजों ने आपकी Chemistry के लेवल को हाई करेगा, Physics के लेवल को हाई करेगा, ये बिल्कुल आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये Physics के लेवल को हाई करने का सबसे बड़ा पार्ट होता है कौन सा? कैथोड को समझो, कैथोड किरण को समझो, इलेक्ट्रॉन को समझो, मैं यही कह रहा हूँ। ओके, चलिए साहब, पहली बात यह हुआ। दूसरी बात, कैथोड किरणें फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती, मतलब क्या हुआ भाई? अब फोटोग्राफिक प्लेट आज के जमाने में है कहां? पहले जब फोटो खींचते थे रील लगाते थे। कैथोड किरणें हमारी आँखों से दिखाई नहीं दे रही है। बोलो मैं बताता हूँ आपको, ध्यान सुनिएगा। कैथोड किरणें हमारी आँखों से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा, नहीं देता, सच है। लेकिन हमने फोटोग्राफिक प्लेट रखा, अंधेरे में गए हैं और कैथोड किरणों को हमने उसमें चालू किया, वो हमें नहीं दिख रहा है, लेकिन उस फोटोग्राफिक प्लेट ने देख लिया, यानी कि वहाँ पर वो अगर हमने कैमरे से हमने हमारे ऊपर कैथोड किरणें पड़ रही हैं, समझो मेरी बात, हमारे ऊपर कैथोड किरणें पड़ रही हैं, हमें अंधेरे में हम हमें पता ही नहीं है कि यहाँ पर लाइट है नहीं, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन क्या हमारे ऊपर कैथोड किरणों की बौछार किया गया और एक कैमरे से फोटो खींच लिया गया।
हमें अंधेरे में फोटो खींच लिया गया। आपने देखा नाइट विजन कहते हैं। तो नाइट विजन के लिए आज की डेट में कौन से किरणें यूज करते हैं, अल्ट्रावायलेट कि इंफ्रारेड? कोई बताएगा मुझे? अवरक्त किरणें उपयोग करते हैं कि पराबैंगनी किरणें उत्पन्न करते हैं? कोई बताओ। तो मैं आपको बता दूं, आपके कैमरे में होता है इंफ्रारेड कैमरे, क-, क-, light, sorry, light source, infrared, यानी कि इसको क्या कहते हैं हम लोग, अ, क्या बोलते हैं, अभी मैंने वो एक नाम दिया था अभी, इंफ्रारेड को क्या बोलते हैं, मैंने एक पैराबैंगनी दिया और एक क्या बोला मैंने, अवरक्त, अवरक्त किरणें, यस अवरक्त, इंफ्रारेड को कहते हैं अवरक्त किरणें। तो अवरक्त किरणें कुछ अंधेरे में लाइट पड़ेगा, आपके पास कैमरा होगा, अगर वीडियो कैमरा होगा तो जाने एक लाइट होता है जिसको इसमें होता है ज्यादा से ज्यादा सोनी के कैमरे में होता है, तो अंधेरे में भी देख सकते हैं। तो अंधेरे में देखने के लिए क्या करते हैं, पहले लाइट डाला जाता है इंफ्रारेड, और इंफ्रारेड फिर उस कैमरे को चालू करेंगे तो वहां पर अंधेरे में भी आप दिखाई दे रहे होंगे। एक बार बताता हूं, जो सीसीटीवी होती है ना, उसमें भी कुछ लाइट लगी होती है जो बहुत ही पतली जलती रहती है, लेकिन अंधेरे में कोई लाइट नहीं दिखाई देता, वो भी एक इंफ्रारेड है, हल्का हल्का लालिमा कलर में जलती रहती है, लेकिन वो लाइट तुमको दिखाने के लिए होता है, लेकिन असली कहानी है बहुत लाइट उसमें से निकलती रहती है। तो इंफ्रारेड यानी कि नाइट विजन के लिए उसको देखा जाता है। ध्यान रखिएगा, यही बात यहां पे कहूंगा कि कैथोड किरणों का भी जो उपयोग है वो भी नाइट विजन के लिए किया जा सकता है। कैमरा तो देख लेगा, फोटोग्राफिक प्लेट तो देख लेगा, फोटो खींच लेगा, लेकिन हमें नहीं दिखाई देगा। याद रखें, यहां पर बोला गया फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती है। अगला है पेनिट्रेटिंग इफेक्ट, यानी कि धातु, पतली धातु को वो बेंध सकती हैं। एल्यूमिनियम की फॉइल आता है आपके यहां खाने पीने की चीजों को रैप करने के लिए, यानी कि उसको पैक करने के लिए, तो उनको ये पार कर जाती है भाई कैथोड किरणें। ये खास बात होता है। कल ट्वेल्थ में सारे बच्चे आइएगा बेटा, जो इलेवेंथ वाले बच्चे उनको भी बोल रहा हूं ट्वेल्थ में आइएगा, जो ट्वेल्थ वाले बच्चों को बोलूंगा इलेवेंथ के भी इन चीजों को पढ़ो, इलेवेंथ में नहीं पढ़े हो तो खतरे में, जबरदस्त खतरे में, इलेवेंथ चीजों को नहीं पढ़े हो तो। मैं यही बात बोलना चाहूंगा, सैटरडे को स्पेशल क्लास इसी मामले में देने वाला हूं कि कैसे आप आगे बढ़ेंगे। चलिए साहब आगे चलते हैं। एल-, ये एल्यूमिनियम की पतली पत्ती को पार कर पाती हैं, धातु की मोटी पत्तियों को नहीं पार कर पाती हैं। ये कुछ बातें हमने पढ़ा है। तो हमने एक मिनट में छोटा सा रिवीजन कर लें कि ये जो होता है कैथोड किरणों के गुण क्या होते हैं। ये सरल रेखा में गमन करती हैं, ये ऋणात्मक प्रकृति की होती हैं, चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करती हैं, छोटे-छोटे कणों से बना होता है, उष्मीय प्रभाव उत्पन्न करते हैं, एक्सरे उत्पन्न करती है, प्रतिदीप्त उत्पन्न करता है कि इसमें जिंक सल्फाइड और कैडमियम सल्फाइड और फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती है। भैया इसमें भेदन क्षमता होती है। मुझे लगता है कि ये पूरी पूरी बातें आपको याद हो गया है हंड्रेड परसेंट। यस यस बोलो। हाँ जी बेटा, कॉपी में लिखना है इन सारी चीजों को। ये मत सोचना सर मेरे को नोट दे दो ना, पेपर भेज दो ना, मैं कॉपी में चिपका लूंगा ना, अपने टीचर को दिखा दूंगा, राइट लगवा लूंगा ना। बेटा ये सक्सेस नहीं होता, अपनी कॉपी में तुमको लिखना है। ले लो स्क्रीनशॉट जल्दी से, आगे बढ़ते हैं। और हाँ जी चलें, अब अगला, तो हम आज बस इतना ही देखते हैं, 45 मिनट हो गया। चलिए मैं कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आप बताइएगा जरूर, फिर उसके बाद आगे लेके चलते हैं। आगे की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, एक बात बताना चाहूंगा, द्रव्यमान अनुपात, इलेक्ट्रॉन का चार्ज मास रेशियो कैसे निकाला गया, इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, चित्र बनाएंगे। पेन, स्केल, पेंसिल, रबर लेके आना बेटा, मजा आएगा वो चित्र बनाने में। अभी तो चित्र अपनी अपने बैठ बैठ के बनाना जो मैंने बना के दिखाया, लेकिन स्केल पेंसिल रबर लेके आना, मैं आपको यहीं पर बनाना सिखाऊंगा उस फिगर को, और बड़ा जबरदस्त तरीके से बताऊंगा। फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम क्या है वो भी आपको सिखाने वाला हूं। साथ में ई बाई एम, इलेक्ट्रॉन का आवेश बटा द्रव्यमान का अनुपात कितना होता है, ये इसके बारे में डिटेल बताने वाला हूं। इलेक्ट्रॉन का ये कैसे निकाला जाता है, इस फिगर, इस चित्र को कैसे बनाया जाता है, एग्जाम में कैसे जरूरत पड़ेगी ये भी बताऊंगा। इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है, इनका निर्धारण करना मैं आपको पढ़ाने वाला हूं नेक्स्ट क्लास में। और ये जो है इलेक्ट्रॉन के आवेश के निर्धारण के लिए तेल बूंद विधि को समझाने वाला हूं। लेकिन यार उससे पहले कुछ बातें मजेदार हो जाए तो मजा आ जाए। पहला क्वेश्चन देखिएगा अभ्यास के लिए, इलेक्ट्रॉन की खोज किस प्रकार हुई, लिखो। इस तरह का प्रश्न होगा, क्या आप बना लेंगे? इलेक्ट्रॉन की खोज हुई थी विलियम क्रुक्स ने कैथोड किरणों की खोज किया था विसर्जन नली पर, और साथ में उन्होंने एक जबरदस्त काम किया, वो था, चलिए साहब आगे चलते हैं, और साथ में उन्होंने कैथोड किरणों की खोज की, जिस कैथोड किरणों के साथ साथ उन्होंने क्या काम किया था उसको समझेंगे। दूसरा क्या काम किया था, कैथोड किरणों के गुणों का अध्ययन किया और उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉन की खोज हुई। तो हमने सीखा वहां पर इलेक्ट्रॉन जो होता है इतने सारे गुण होते हैं, मतलब कैथोड किरणों के जो गुण होते हैं वो दर्शाता है कि वो कणों से मिलकर बना होता है, और कणों से मिलकर, मैंने क्या कहा, कणों से मिलकर बना होता है, तो वो कण जो होता है ऋणावेशित होता है, तो वो कण क्या है, वो इलेक्ट्रॉन है। इस तरह की बातें हुई। तो कैथोड किरणें इलेक्ट्रॉन का पूरा गुच्छा है, पुंज है, बौछार है। जी अगला प्रश्न देखें, इलेक्ट्रॉन आवेश निर्धारण के लिए मिलिकॉन के तेल बूंद विधि की व्याख्या करना है, जो कि कल मैं पढ़ाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में पढ़ाने वाला हूं। एक मिनट रिवीजन आप समझ सकते हैं, हमने क्रुक्स का प्रयोग देखे थे, इलेक्ट्रॉन की खोज देखे थे, कैथोड किरणों के गुण और इलेक्ट्रॉन के आवेश द्रव्यमान निर्धारण को हमने नेक्स्ट क्लास में पढ़ना है, क्योंकि टाइम हो चुका है। कुछ क्वेश्चन, क्विज, कैथोड किरणों की खोज किसने किया था? आप एक काम करिए, इस प्रश्न का आंसर आपको देना है, कैथोड किरणों की खोज किसने किया था? आप Doubtnut के स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा, Doubtnut में जाइए, ऐप में जाइए और वहां पर जाकर के देखिए, उसमें ए बी सी डी पर आप में से जो भी आपको आंसर नजर आ रहा है उसमें क्लिक करिए, आपका राइट है कि आंसर कि नहीं वो बताएंगे। तो एक काम करिए, जल्दी से देखिए कि कैथोड किरणों की खोज किसने किया था, जल्दी बताइएगा। तो जल्दी बताइए कौन बता रहा है, मैं देखना चाहता हूं क्या आंसर है।
जी बोलिए। अच्छा, ए पर आंसर दिया बच्चों ने, 50% बच्चों ने ए में आंसर दिया है और 50% बच्चों ने बी में आंसर दिया है। अब बताइए क्या होगा? सी और डी तो जीरो जीरो परसेंट है, तो ये सारे बच्चों ने रिजल्ट दिया है। तो आप, अब मैं आपको बताता हूं इसका सही आंसर बताऊं। इसका सही आंसर है कैथोड किरणों की। बेटा इलेक्ट्रॉन की खोज तो जे जे थॉम्सन ने किया था, लेकिन एक्चुअली कैथोड किरणों की खोज किया था विलियम क्रुक्स ने। बड़ी अजीब बात लगता है कि बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि कैथोड किरणों की खोज जे जे थॉम्सन ने किया था, नहीं, उसने उनका गुणों का अध्ययन किया था भाई। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, फिर जल्दी से जाइए Doubtnut पे, आप इसमें A B C D option आएगा, उस ऑप्शन को आप लगाइए जल्दी से। चलिए जल्दी करिए, कितने बच्चे आंसर देते हैं मैं देखना चाहता हूं। हाँ जी, क्वेश्चन है ये, इलेक्ट्रॉन की आवेश, इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना होता है? चलिए दिया गया है, इतने सारे, आप तो पढ़ाई समझ में आ रहा है, अगर ये नहीं समझ में आ रहा तो मैं लिख दूं कैसे लिखा हुआ है, 1.67 into ten to the power, ये पावर को दर्शाता है बेटा ना, ऐसे तो इतनी पावर माइनस ट्वेंटी सेवन कुलाम लिखा हुआ है, ऐसे टाइप का लिखा हुआ है। तो आप मुझे बताएंगे इसमें क्या होगा, ठीक से समझेंगे ना सबको। हाँ जी, कोई बताएगा इसका आवेश, इलेक्ट्रॉन का आवेश कितना है? कितने बच्चों ने दिया? मैं टाइम दे रहा हूं, बस छोटा सा कुछ एक सेकंड का टाइम दिया जाता है और जल्दी से बताएंगे। Doubtnut में आप बस जाकर के क्लिक करना ए बी सी डी में से जो भी है, आपको यहां पर परसेंटेज पता चल जाएगा हमें कि आपने कितने परसेंट जवाब दिए हैं, राइट आंसर कितने परसेंट दिए हैं। चलिए अब चेक कर लेते हैं। हाँ जी, 52.4% बच्चों ने बी आंसर को राइट कहा है और 17.65% ए में राइट आंसर दिया गया है और सी जो है 11% और डी जो है 17% बच्चों ने दिया है। तो आपको बता दूं रियल में six one point six zero two into ten power minus nineteen coulomb होता है। ये राइट आंसर है, काफी बच्चों ने दिया, मुझे लगा बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने इसका आंसर दिया, बी ऑप्शन ही राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा। ये प्रश्न है इलेक्ट्रॉन का नामकरण किसने किया? मैंने बताया तो नहीं है, पर अभी आपको जवाब देना है, अगर हो सके आपके सामान्य ज्ञान में होंगे तो। चलिए आंसर दीजिएगा कि इलेक्ट्रॉन का नामकरण किसने किया? जी Doubtnut में जाकर के बिल्कुल जवाब दो, आपका नाम भी यहां पर दर्ज हो जाता है, आपका काम भी दर्ज हो जाता है, आपने वहां पर कुछ एक्टिविटी किया है वो भी पता चल जाता है। जल्दी बताएंगे आप।
बेटा ऐसा करो, बढ़िया सा इनाम भी मिलेगा, रिवॉर्ड भी मिलेगा आपको। जल्दी से जो आंसर दे सकते हैं, रिवॉर्ड जल्दी से जल्दी मैं लाऊँगा आपके लिए, बहुत बढ़िया रिवॉर्ड, ठीक है। चलिए बताइएगा, बढ़िया इनाम। तो आंसर चेक करते हैं अब। हाँ जी जी, इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन का नामकरण किसने किया? तो देखो 44.44% बच्चों ने एक आंसर दिया है, जबकि आंसर राइट आंसर है स्टोनी। स्टोनी ने इलेक्ट्रॉन का नामकरण किया था। बता दूँ डी ऑप्शन जो कि 16.67% बच्चों ने ही जवाब दिया है। आज याद कर लो, स्टोनी ने इलेक्ट्रॉन का नामकरण किया है, ठीक है। अब चलते हैं और भी कुछ चीजें उपकोष में, ये ठीक है, अब चलते चलो इसे लगे, लगे हाथ बता देते हैं, एक क्वेश्चन आपके साथ दे देते हैं। चलो, उपकोष, किस उपकोष में 14 इलेक्ट्रॉन होता है? मैं इस क्वेश्चन को, क्योंकि पिछले क्लास में कितने बच्चे आए थे पता चल जाएगा आज। किस उपकोष में 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं? एसपीडीएफ में किसमें 14 इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं अधिकतम? चलिए बताइए, पिछले क्लास में कितने बच्चे थे उसके हिसाब से। चलो कितने बच्चों ने किया है ये काम, चेक करते हैं हम। यहाँ पे हम देखना चाहते हैं कितने बच्चे एक्टिव हैं पढ़ाई में और कितने बच्चे हैं जो अपनी पढ़ाई को सही तरह से लेते हैं। और एक बात बताना चाहूँगा, जो बच्चा इस चैप्टर को, चैप्टर नंबर 2 Atomic Structure को पूरी तरह पढ़ना चाहता है, उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अ, जगह दे दिए हैं, वहाँ पर मैंने लिंक दे दिए हैं, उस लिंक को क्लिक करके पूरी वीडियोस आप देख सकते हैं। और यह सबसे अच्छा तरीका बता रहा हूँ, Doubtnut में जाओ, कोई डिस्टर्बेशन नहीं है, कोई कुछ नहीं है, मजे से पढ़ोगे, मजे से आओगे। हाँ, हमारा एक पेड कोर्स आ रहा है, लॉन्च हो रहा है 15 तारीख को। कौन कौन टीचर आने वाले हैं हम कल से बताना शुरू कर देंगे। बेहतरीन टीचर्स, बेहतरीन, अ, फैकल्टीज, बेहतरीन पढ़ाई, बेहतरीन सिस्टम। चलिए आंसर दीजिएगा, अभी मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन का आंसर कितने बच्चों ने राइट दिया है। गुड, 66.67% बच्चों ने राइट आंसर दिया है डी को, और रियल में यही राइट आंसर है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आता है यार, अच्छे से जवाब देते हो, मजा आता है। आज हमने क्या पढ़ा एक बार देख लेते हैं। क्रुक्स का प्रयोग देखे हमने, इलेक्ट्रॉन की खोज के बारे में बात किया हमने, कैथोड किरणों के गुण हमने देखा, इलेक्ट्रॉन के आवेश एवं द्रव्यमान अनुपात का निर्धारण हम नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं। और आपको बता दें ये चीजें, और बता दें नेक्स्ट क्लास में हम प्रोटॉन की और न्यूट्रॉन की खोज के बारे में बात कर सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा सबसे पहले ई बाई एम का निर्धारण पढ़ेंगे और साथ में हम लोग पढ़ने वाले हैं लेक्चर नंबर 3 में Atomic Structure में, और हमने पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रॉन के आवेश, ये हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। ये इसके बारे में अगर टाइम रहा तो इसको पढ़ेंगे, नहीं तो ये लेक्चर नंबर 4 में आएगा, ये भी आप याद रखिएगा। और बेटा याद रखो, जिन बच्चों का ना Chemistry बेहतर बनाना है, याद रखो एक नारा है, जिन बच्चों को Chemistry बेहतर बनाना है, सुपर होना है अपने क्लास में भी और अपने इस दुनिया में भी, जिनको फ्यूचर बेहतर बनाना है उसको एक ही काम करना होगा, Chapter 11th का चैप्टर नंबर 1, चाहे आप ट्वेल्थ में हो, चाहे बीएससी में हो, चाहे दुनिया के किसी भी जगह हो भाई साहब, चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2, 11th का चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3, चैप्टर 4, चैप्टर 8, चैप्टर 12 को सबसे बेहतर बना लो। आप रोते रहते हो ना, मेरा मेरा Chemistry का बेसिक सही नहीं है। मैं आपको बता दूं क्यों नहीं है। एक रीजन, ग्यारहवीं में एक दो तीन चार, ग्यारहवीं में एक दो तीन चार आठ बारह नहीं पढ़े तो कहां से बेसिक सही होगा भाई? यही तो कह रहे हैं हम आपको। सुनते कहां हो? सुनते हो? सुनते हो तो राइट कर दो यार, लाइक कर दो यार, और नहीं सुनते हो भविष्य आपके हाथों में, आपको आगे बढ़ना है। हम सिर्फ मार्गदर्शक हैं। आपने सुना था ना, मेरे जिंदगी में कोई आया और मुझे बहुत कुछ देके गया। ऐसा नहीं रुपया पोट पैसा दे करके कौड़ी दे के जाता है, सोना चांदी दे के जाता है। वो एक मार्गदर्शक ही है जिसने आपकी जिंदगी को संवारा है। वो सिर्फ एक गुरु है। गुरु कोई भी हो सकता है, आपका दोस्त हो सकता है, आपके पड़ोसी हो सकता है, वो भीख मांगने वाला पुरुष भी हो सकता है, वो नारी भी हो सकता है। गुरु वो मूर्ति भी हो सकती है। गुरु कोई भी हो सकता है, वो, वो मोबाइल है आपका गुरु, कोई भी चीज गुरु हो सकता है। एक बच्चे ने आपसे आकर क्वेश्चन किया, वो भी एक गुरु हो सकता है। एक बच्चे ने आकर के आपको कहा कि भैया ये काम मेरे लिए कर दो, हो सकता है उसको करते करते आप सीख गए बहुत कुछ, वो भी आपका गुरु हो सकता है। तो गुरु कोई भी हो सकता है, गुरु किसी को भी मान लीजिए और सबको मानिए गुरु, जिसने आपकी जिंदगी को संवारा है। और मेरे लिए बेटा सबसे बड़ा गुरु आप लोग हो। धन्यवाद, thank you. फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।